दोस्तो बजट 2021 में भारत सरकार ने EPF से related एक नया नियम प्रपोज किया था ये नियम क्या है और कब से इस नियम को लागू किया जाने वाला है इन employees पर इस नियम का सिधे सिधे असर होने वाला है ये सारी चीजे आज की वीडियो में हम डिसकस करने वाले है वीडियो सुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजी और प्रेस कीजी बैल बैटन को ताकि फ्यूचर में जब भी मैं EPF से related ऐसी important वीडियो डालू तो उसका notification आपको सबसे पहले मिल जाए एक employee दुआरा अपने provident fund account में पूरे साल में जमा की गई PF contribution की रासी धाई लाग रुपे से अधिक होती है तो तो उस रासी के ब्याज पर tax exemption नहीं मिलेगा यानि के उस ब्याज की रासी पर आपको income tax का बुकतान करना पड़ेगा budget 2021 के इस proposal को follow करते हुए हाल ही में 31 अगस 2021 को CBDT यानि Central Board of Direct Taxes ने इसके बारे में एक notification भी जारी किया है जिसमें income tax rules 1962 में rule 9D को जोड़ा गया है और साफ साफ instruction दी गई है कि अगर एक employee दुआरा EPF account में जमा किये गे contribution की रासी पिछले साल में private employee के case में 5 लाग रुपे और government employee के case में 5 लाग रुपे ते अधिक होती है तो उस रासी पर मिलने वाले ब्याज पर tax की exemption नहीं मिलेगी उस ब्याज पर employee को income tax पे करना पड़ेगा इस tax की calculation के लिए employees provident fund account के अंदर दो अलग अलग account maintain किये जाएंगे taxable contribution और non taxable contribution इस नियम को 1 April 2021 से लागू किये जाएगा यानि जब employee अगले साल financial year 2021 की income tax return को file करेगा तो उसमें इसकी सारी details उसको mention करनी होगी हाला कि EPFO ने अभी इन दो खातों के बारे में कोई भी उपचारिक आदेश नहीं दिये हैं CBTD यानि Central Board of Direct Taxes ने कहा है 31 March 2021 के EPF closing balance और व्याज की राशी को non taxable माना जाएगा और इस राशी को non taxable account में दिखाय जाएगा उसके बाद यानि financial year 2021-22 में यानि के 1 April 2021 से 31 March 2022 तक जो भी contribution employee दिवारा अपने EPF account में जमा किये जाएगा private employee के case में अगर वो ठायलाग रुपे से ज़्यादा है और government employee के case में अगर वो पांच लाग रुपे से ज़्यादा है तो इस limit से उपर जितना भी amount होगा उसको आपके taxable account में दिखाया जाएगा example के तोर पर अगर आपका साल का contribution 10 लाग रुपे है और आप एक private employee है तो 10 लाग में से minimum amount हम हटा देते हैं तो 10 लाग में से 5 लाग हटा देते हैं तो वो बनता है साड़े साथ लाग रुपे तो साड़े साथ लाग की amount पे जो भी आपका interest यानि के ब्याज आपका accrued होगा उस amount पर आपको tax pay करना पड़ेगा और ये tax आपको हर साल pay करना होगा दोस्तो कम income वाले employees को घबराने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि इस नियम का उन employees को ज्यादा नुकसान होगा जिनकी साल की income 20 लाग रुपे से ज्यादा है ऐसे employee को अब PF contribution पर मिलने वाले ब्याज पर tax pay करना होगा दोस्तो आई होप आपको clear हो गया होगा कि एक employee द्वारा जमा कियेगे अपने EPF account में contribution पर मिलने वाले साल के total ब्याज पर employee को कितना tax pay करना होगा दोस्तो वीडियो अच्छी लगे हैं तो please like और अपने दोस्तों के साथ share जरूर कीजेगा और EPF से related ऐसी informative वीडियो के लिए subscribe करना मत भूलेगा अभी के लिए धन्यवाद अगली वीडियो के साथ फिर से मिलेंगे All the best